है 23 जूलाई 2024 कि नई सरकार ने नई केंद्रिय सरकार ने फुल बजट पैस किया इस बजड में कई सारे प्राभधान के साथ 4 bond के तेक्स के बारे में कुछ चर्चाया हैं कुछ प्राभधान आये और इस प्राभधान के बाद ऐसा लगा लोगों के ऐसे बिचार थे कि capital gain tax काफी बढ़ गया है अब आगे उन लोगों का क्या होगा जो खास कर equity-oriented mutual fund या equity shares में निवेश करते हैं यह बात सच है कि tax का rate बढ़ाया गया जैसे short term capital gain tax rate पहले 15% था अब उसको 20% कर दिया गया है और long term capital gain tax tax जो पहले 10% था अब सब्सक्राइब 12% कर दिया है एड़ इड़ इड़ एपियर्स की rate of taxation capital gain tax में short term long term दोनों में बढ़ गया है हलाकि यह tax कम हुआ फाइदा हुआ घटा हुआ हर लोग अपने बिचार थे मैंने भी अपने एक बिचार एक वीडियो पर दिया हुआ है यह अलग मुद्ध है लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह tax बढ़ गया या कम हो गया इसके बावजूद आपके पास कुछ ऐसी बेवस्थाएं हैं कि आप long term capital gain tax या तो जीरो कर सके काफी कम कर सके इस बारे में मैंने इसके जस्त पहले एक वीडियो बनाई है उसमें तीन प्रावधान का जिक्र किया हुआ था चोथे प्रावधान का जिक्र हमने उसमें इसलिए नहीं किया कि वह वीडियो काफी बड़ी हुआ थी आज हम चर्चा करेंगे उन चोथे प्रावधान का जिस प् है इस video से कुछ value addition होता है इसे like कुरें share करें comment जरूर करें जिससे मुझे इए पता चल सके जो चीजें में अपने viewers को communicate करना चा रहे हो वो मैं communicate करने में सक्षम हूं कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हूं और यह आपको लगए कि इसमेंस और यदि आप इस चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और बगर ले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगतार मिलती रहे मेरा नाम डीम जाहे इनकम टेक्स एक्ट 1961 के सेक्शन 54 के अनुशार यदि आपको एक्विटी सेर्स या एक्विटी औरेंटेड मिच्वल फंड में कोई लॉंग तम कैप्टल गेन होता है तो उस कैप्टल गेन पे आपका टैक्स या तो जीरो हो सकता है या काफी हद्ट कम हो सकता है लेकि इसके कुछ प्राभधां हैं तो सबसे पहला प्राभधान है इसके हम को या दिट को चिवेशन में इन्वेस करना पदए है इस पर पहला सवाल होता है कि क्या पूरे के पूरे से स्टरागक्शन के स्टीट सन को नो वो इन्वेस्ट करना पड़ेगा, कम कर सकते हैं, इसके लिए इसको कल्कुलेट करने की लिए एक पॉर्मूला है और वह फॉर्मूला है कि इत्रेंशनीज उचेक वल टू imp चैप्चल गैन अपन नेट कशिडेशन मो इंक जैजिद आप वा दाय उसमें से कितना एमोंड आपने इन्वेस्ट किया फॉर पर्टेज आप दा रिजिदेंशल हॉश जैसे आप जानते हैं कि सेंट कैंसे और पर्टेज वेल्यू वह कैपिलल गेन माना जाएगा और नेट मिंस जो सेंस हुआ उसमें से जो आवस्चा करदेंगे तो आपको नेट का सितन शन मिलेगा हाला इससे बात हैं बहुत क्लियर स्पस्ट नहीं हो पा रही है तो इसको हमें एक उधारन से समझते हैं कि हमें exemptions कैसे calculate करना होगा हमने माना कि 2014 में 5 लाक रूपे आपने equity shares या equity oriented mutual fund में invest किया था जिसको कि 2014 में या तो share था तो उसको sell कर दिया या mutual fund था equity oriented mutual fund इसको redemption किया और नेट का सिदेशन्स इस रिडेंशन्स या शेयर सेल करने का है वह 40 लैक्स है मतलब पांच लाग का original purchase नेट कंस्टेशन 40 लैक्स कि सिंपल कलकुलेशन में capital gain 40-5 35 लैक्स मिन्स इस transaction से मुझे long term capital gain 35 लाग का हुआ अब इस 35 लाग में से हमारी इच्छा है कि कुछ पैसे मैं residential house को purchase करने में लगाऊ या पूरे पैसे लगाऊ हम उधारन माना हमने कि 35 लाग में इसमें जो exemptions मिलेंगे 35 लाग का आपको capital gain मिला है और आपने 30 लाग रुपे इन्वेस्ट कर दिये फॉर पर्टेश आप दर रेजिशन्चिल हौश तो एक्जम्शन्स होगा इस transactions को यदि हम नजीर मानें तो हम कह सकते हैं इस transactions में आपको 26 लाग पचीश हजार 35 लाग का आपको capital gain हुआ और 26 लाग पचीश हजार पर कोई tax नहीं लगेगा इसका मतलब बाकि जो 8 लाग 75 लाग के आज पास आपको बसते हैं capital gain उस पे आपको tax के provisions के हिसाब से tax देना पड़ेगा और यदि इसी को आप यह मानें कि आपने पूरे 40 के 40 लाख आपने इन्वेस्ट कर दिये तो 40 अपन 40 इन्टो 35 मतलब पूरे 35 लाख का जो capital gain हुआ था उस पूरे पर एक्जमस मिलेंगे और आपके tax जिरो हो जाएंगे और यह सिमाएं जो एक्जमस की हैं इस section 44F में यह 10 कवर तक है यानि 10 कवर तक का capital gain यदि आपको equity shares या equity oriented mutual fund के transactions में long term capital gain होता है तो आप इस tax को 0 कर सकते हैं जैसे कि मैंने पहले चर्चा की थी कि यह 10 कवर तक exemption पाने के लिए कुछ conditions हैं जो सबसे पहला conditions हमने बताया था यह बताया था कि यह gain के वह long term capital gain ही होना चाहिए इसका मतलब जो equity shares या equity oriented mutual fund में आपने transactions किया है उसके holding period कम से कम एक साल होगी तभी आपको यह सुविधा मिलेगी short term capital gain में यह सुविधाएं नहीं है नमबर दो कि यह transactions यह applicable है कि अब इंडिविज्वल और हुएफ हुएफ मींस हिंदू undivided family उसी पर यह applicable होगा कोई partnership कोई entity यह करता है तो उनको यह सुविधाएं नहीं मिलेंगे नमबर थ्री जो सबसे दिक important है कि यह जो net consideration इस transactions में होगा उस net considerations को आपको नए residential house में invest करना पड़ेगा इसमें कुछ सब conditions और हैं या कुछ सवाल और होते हैं कि कब तक करना होगा हमें for example यदि आज हमने transactions किया और तीन दिन के बाद पैसे मेरे खाते में आ गए तो हम कब तक नए house के purchase कर सकते हैं कितने इसमें क्या समय की अवदी है इसमें इस section के अनुसार यह provisions है कि जिस दिन आपने यह transactions किया उसके पूरे एक साल पहले तक यदि कोई आपने residential house purchase किया है या इस transactions के अगले दो साल और तक कोई residential house purchase करते हैं तो उस पर यह सुवधा मिलेगी जिनाब यह तो बातें की हमने residential house purchase करने की यह तिसरी conditions और सुवधाएं और हैं कि यदि इस पैसे को आप नए house के construction में लगाते हैं तो उस पर भी एक्जिंस मिलेंगी conditions के वली यह है कि यह construction जिस दिन transactions किया आपने उसके तीन वर्षों के अंदर पूरी हो जानी चाहिए तभी यह एक जमस्स मिलेंगे यह बाते हुई कि आप रिसेंजल house purchase करेंगे construct करेंगे उसके क्या सब करणिसंस हैं एक और करनिशनस हैं इस पे कि जिस दिन आपको ने यह ट्रांजक्सन किया मिन्स लॉंग टंप capital गेंज जिस दिन हुआ आपको उस दिन आपके नाम से एक से अधिक रिसेंजल house नहीं हो न आपको नहीं मिलेगी एक और सब कंडिसेंस है कि आपने या तो हाउस को कंस्टक्ट कर लिया या हाउस आपने पर्चेस कर लिया नेट का सिजिएसन जो इस टांजेक्शन का हुआ था उसके पैसे से लेकिन एक कंडिसेंस में इंपोर और किया गया है कि वो रेस्जिजिजन सा हाउस आप अगले तीन वर्सों तक सेल नहीं कर सकते यदि आपने उसके तीन बर्सों के अंदर इसको सेल कर दिया तो जिस साल आपने इसको सेल किया और इतने एक जमसेंसापको लोंक्टप कैपिटल में मिला था वह इस फाइनांसियर के इंकम में आएड़ हो जाएगा मैं समझता हूँ यदि आपके पास अपना कोई घर नहीं या अपना घर है तो आपके नाम एक ही घर है और आपके को एक्यूटी सेर्स या एक्यूटी औरे मीच्वल फंड्स में से एक लंबा चौड़ा लॉंग टम कैपिटल गेन होने वाला है तो आप सेक्शन फुर्टी फिप्टी फॉर एफ के में दिये गए प्रावधानों का लाव उठा के दूसरा मकान पर्चेस कर सकते हैं इसके मेर देना चाहता हूं कि नहीं मैं कोई मिच्वल फंड एडवाइजर हूं नहीं मैं कोई टेक्स कंसल्टेंट हूं मैं फैक्स के बेसिस पे एनाल्सिस करता हूं और एनाल्सिस के हिसाब से मैं उसको इंटर्पर्टेट कर अपने बिचार आपके सामने रखता हूं मेरे के चर्चा हमने की है उन बातों को ध्यान में रखें उसके बाद दिसनल ने तो साइथ आप बेतर निर्ड़े ले पाएंगे थैंक यू